जैसा कि आपने मेरे पिछले वीडियो में देखा होगा कि मैंने आपके bastar के एक ज़िला sukma पर जो विज्ञापन जारी किया गया है मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी की ओर से, उसका पूरा विस्तार पूर्वक जानकारी देने का प्रयास किया है। और मैंने उसी वीडियो में ये भी बताया है कि bastar संभाग के सारे ज़िलों में इस तरह के विज्ञापन आए हैं और इनमें जो पदों की नियुक्ति है वो एक परीक्षा के माध्यम से होनी है, जिसके लिए एक अलग से बोर्ड का गठन किया गया है। इस वीडियो में मैं आपके साथ बात कर रहा हूँ कांकेर ज़िले में जो विज्ञापन आया है उसके बारे में। आइए समझते हैं कि कांकेर ज़िले में जो विज्ञप्ति दी गई है उसमें कौन-कौन से कैटेगरी में कितने-कितने पद रिक्त हैं और उनके लिए क्या-क्या योग्यताएं चाहिए। परीक्षा की तिथि सारे ज़िलों के लिए एक साथ निर्धारित की गई है, उस पर हम बाद में बात करेंगे। अभी हम बात कर लेते हैं इस विज्ञापन में क्या-क्या बातें बताई गई हैं। इस विज्ञापन में ये बताया गया है कि pharmasist ग्रेड टू, ग्रामीण स्वास्थ्य संयोजक पुरुष और महिला, dresser ग्रेड एक एवं चतुर्थ श्रेणी में ओपीडी अटेंडेंट, आया और स्वीपर, इस कैटेगरी में पद रिक्त हैं और इनकी नियुक्ति एक परीक्षा के माध्यम से होनी है। विज्ञापन में यह बात भी स्पष्ट रूप से बता दी गई है कि इस भर्ती में, यानी कि seedhibharti में जो रिक्त पद में है उसके seedhibharti में कांकेर के पात्र इच्छुक स्थानीय निवासी, ये बात ध्यान रखें, इसमें उसी जिले के स्थानीय निवासी पात्र होंगे जिस जिले के लिए विज्ञापन जारी किया गया है। मतलब अगर कांकेर जिले के लिए विज्ञापन है तो वहां पर कांकेर जिले के स्थानीय निवासी ही पात्र होंगे। और इसके लिए विशेष कनिष्ठ कर्मचारी चयन बोर्ड का जो गठन हुआ है उनकी वेबसाइट का एड्रेस दिया गया है। इस वेबसाइट पर 25 तारीख से, यानी कि आज से लेकर के पंद्रह ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को रात्रि 12 बजे तक online आवेदन जमा किया जा सकता है। छोटा-छोटा एक डेडलाइन आपको मैं बता दूं, परीक्षा होगी इसकी 19 नवंबर को, 19 नवंबर को इसकी परीक्षा, 19 दिसंबर, क्षमा करें, 19 दिसंबर को इसकी परीक्षा होगी और उस दिन होगा रविवार, तो 19 दिसंबर को आपको परीक्षा में भाग लेना है और इसका समय होगा ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट से दो बजे तक के। online आवेदन स्टार्ट हो गया पच्चीस दस से और ये चलेगा पंद्रह ग्यारह तक। इसके लिए जो फीस है उसकी कैटेगरी में बता दूं, जनरल के लिए आपको तीन सौ पचास रुपये पे करना है, ओबीसीज के लिए दो सौ पचास है और अनुसूचित जाति, जनजाति और दिव्यांगजन इनके लिए दो सौ रुपये है। तो ये तीन कैटेगरी में आपका फीस का क्लासिफिकेशन है।
अब यह कहता है कि जो नियुक्तियां होंगी उनका स्वरूप इस तरह से होगा कि कर्मचारी, विशेष कनिष्ठ कर्मचारी चयन बोर्ड जो jssb बनाया गया है वो सबकी एक साथ परीक्षा आयोजित करेगा और जिलेवार उनकी मेरिट लिस्ट बनाएगा और इस मेरिट लिस्ट के बेसिस पे आपकी पोस्टिंग होगी। परीक्षा शुल्क आपको online पटाना है, फॉर्म भी आपको online भरना है, जो इस वेबसाइट पे जा करके आपको करना होगा। ये छोटी-छोटी बातें थी जो मैंने आपको बता दी। अब हम आ जाते हैं कि कितनी रिक्तियां किस-किस कैटेगरी में है उसको समझ लेते हैं। pharmasist ग्रेड टू में है, ये लेवल सिक्स का पे स्केल होगा। इसमें कुल चौदह पद बताए गए हैं। अलग-अलग श्रेणी के पद आपको इस कॉलम में दिख जाएंगे, आप देख सकते हैं किस किस श्रेणी में कितने कितने पद हैं, लेकिन कुल पदों की संख्या इसमें चौदह है। और इसके लिए आपको फार्मेसी काउंसिल में पंजीकृत औषधि निर्माण में डिप्लोमा होना चाहिए और छत्तीसगढ़ फार्मेसी काउंसिल में आपका जीवित पंजीयन का होना ज़रूरी है। ये हो गया pharmasist ग्रेड टू के लिए। ग्रामीण स्वास्थ्य संयोजक जिसमें दोनों कैटेगरी हैं, पुरुष और महिला, ये लेवल फाइव के कैटेगरी का पे स्केल देगा आपको और इसमें पंद्रह पद हैं। कुल पदों की संख्या इसमें पंद्रह है। इसके लिए आपको एलिजिबिलिटी का जो क्राइटेरिया बताया उस पर जीव विज्ञान विषय के साथ हायर सेकेंडरी उत्तीर्ण होना चाहिए, टेन प्लस टू। उसके अलावा एक डिप्लोमा एक साल का होना चाहिए जो प्रशिक्षण केंद्र से बहुउद्देशीय कार्यकर्ता का आ, कहा जाता है, या इसके समकक्ष भी कोई और प्रमाण पत्र मान्य होगा। इसके अलावा जो अभ्यर्थी है उसको छत्तीसगढ़ पैरामेडिकल काउंसिल में पंजीकृत होना चाहिए और रजिस्टर्ड होना चाहिए। ये इसके लिए शैक्षणिक योग्यताएं हो गई। इसके बाद तीसरे नंबर पर हम आते हैं ग्रामीण स्वास्थ्य संयोजक महिला। ये महिला कैटेगरी के लिए है। ये लेवल फाइव का पे स्केल आपको देगा है और इसमें यह कह रहा है कि टोटल सोलह पद विज्ञापित किए गए हैं अलग-अलग कैटेगरी में। मितानिन संवर्ग के कुछ पद हैं तो आप वो सब देख लेंगे। और इसमें आपकी योग्यता होनी चाहिए दस प्लस दो यानी कि बारहवीं उत्तीर्ण होना चाहिए और शासन द्वारा मान्यता प्राप्त संस्था से महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता का अट्ठारह या चौबीस माह इसका प्रशिक्षण उत्तीर्ण होना चाहिए। दो कैटेगरी, अट्ठारह महीने का या चौबीस महीने का, दो साल का या डेढ़ साल का जो डिप्लोमा है वो ट्रेनिंग आपको पूरा करना चाहिए। इसी कैटेगरी में जो आगे और बताया गया है उसमें यह कहता है कि अभ्यर्थी को छत्तीसगढ़ नर्सिंग काउंसिल में महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता के रूप में पंजीकृत होना चाहिए। मितानिन के रूप में पाँच साल की कालावधि के लिए निरंतर अबाधित कार्य किया हो, मतलब आप रेगुलर पाँच साल काम किए हो। मितानिन के दायित्वों से पदच्युत न किया गया हो, मतलब आपको कभी निकाला न गया हो। और मितानिन के रूप में कार्य करते हुए मितानिनों के कर्तव्य से संबंधित कोई आपराधिक प्रकरण आपके अगेंस्ट कहीं पर दर्ज न हो। तो ये इसके योग्यता की कैटेगरी में आता है। चौथा जो पद है वो है dresser का ग्रेड वन। ये आपको लेवल फोर का पे स्केल देगा और इसमें आठ पद विज्ञापित किए गए हैं।
इसके लिए जो आवश्यक योग्यताएं हैं वो विज्ञान विषय के साथ उच्चतर माध्यमिक यानी कि बारहवीं पास होना चाहिए और साइंस के साथ, है ना। और उसके अलावा आपको दूसरी योग्यता इस पर बताई गई है, आर्थोपेडिक कम dresser का पैरामेडिकल प्रशिक्षण भी उत्तीर्ण होना चाहिए। इसके अलावा तीसरा पॉइंट है कि छत्तीसगढ़ पैरामेडिकल काउंसिल में dresser के रूप में आपका जीवित पंजीयन होना चाहिए, आपको अपने आप को रजिस्टर्ड किया हुआ होना चाहिए। पांचवा जो पद है वो है ओपीडी अटेंडेंट, जो कि क्लास फोर का पोस्ट है और ये लेवल वन का स्केल आपको देगा, जिसपे चार पद विज्ञापित किए गए हैं और इसके लिए योग्यता केवल पांचवी उत्तीर्ण होना चाहिए। अगर आप पांचवी पास हैं तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। छठवां जो पद है वो aauya का है और ये भी चतुर्थ श्रेणी के कैटेगरी के अंदर आएगा और ये भी लेवल वन का स्केल आपको देगा। तीस पद हैं इसमें और इसमें भी आपको पांचवी उत्तीर्ण होना चाहिए। पांचवी उत्तीर्ण होना ही इसके लिए अनिवार्य शैक्षणिक योग्यता के रूप में बताया गया है। सातवां जो पद है वो है स्वीपर का, जो क्लास फोर कैटेगरी का पोस्ट है और लेवल वन का स्केल देता है। पांच पद इसमें विज्ञापित किए गए हैं, इसकी भी शैक्षणिक योग्यता पांचवी बताई गई है। अब इसमें आयु सीमा की बात कर लें, पदों की संख्या मैंने आपको बता दी, किस किस कैटेगरी में कितने कितने पोस्ट हैं वो बता दिया। अब मैं आपको बता देता हूं कि इसके आयु सीमा के बारे में क्या क्या जानकारियां हैं हमारे पास। एक एक दो हज़ार इक्कीस की स्थिति में उम्मीदवार की न्यूनतम 18 और अधिकतम 35, 18 से 35 साल के बीच के लोग इसमें आवेदन कर सकते हैं। अनुसूचित जाति एवं जनजाति एवं पिछड़ा, इनको जो छूट मिलता है आयु सीमा में, वो सबको जोड़ करके 45 साल से अधिक नहीं होना चाहिए। ये सब बातें इसमें आपको बता दी गई हैं। मतलब मैक्सिमम एज लिमिट जो होगा छूट के साथ भी वो 45 इयर्स का होगा, 45 साल का होगा। कांकेर जिले का जो स्थानीय निवासी होना बताया गया है, कंपलसरी है, उसके बारे में सक्षम अधिकारी द्वारा जारी निवास प्रमाण पत्र ही आपका वैध होगा। ये बात आपको जब फाइनल सिलेक्शन होगा उस समय आपको सबमिट करना पड़ेगा। ये सारी चीज़ें आपको मैंने बता दी और जो कुछ भी इसकी परीक्षा की तिथि होगी वो हम और देख लेते हैं ताकि पूरी बात हमारे लिए क्लियर हो जाए। इसमें यह कहता है कि pharmasist ग्रेड टू, ग्रामीण स्वास्थ्य संयोजक महिला एवं पुरुष dresser ग्रेड वन आदि पदों के लिए लिखित परीक्षा लिया जाएगा। प्रवेश के लिए, परीक्षा के लिए अभ्यर्थियों को स्वयं के व्यय पर परीक्षा केंद्र जाना होगा, इसके लिए कोई अलग से भत्ता नहीं दिया जाएगा। ये चीज़ बताते हैं के साथ साथ ये आगे और ये भी कहता है कि pharmasist ग्रेड टू और ग्रामीण स्वास्थ्य संयोजक महिला एवं पुरुष dresser ग्रेड वन के लिए लिखित परीक्षा में निर्धारित पाठ्यक्रम पर आधारित सौ अंक का एक एमसीक्यू टेस्ट होगा।
मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, जिसमें चार या पांच जो भी उत्तर होंगे उसमें से एक उत्तर को आपको चयन करना पड़ेगा। इसके अलावा अनुभव के लिए दस अंक का भी व्यवस्था किया गया है और लिखित परीक्षा और अनुभव के आधार पर ही एक मेरिट लिस्ट जो है वो तैयार की जाएगी, जिसे वरीयता सूची कहा गया है। चतुर्थ श्रेणी के जो पद हैं, ओपीडी अटेंडेंट, आया, स्वीपर, इनके लिए seedhibharti है तो निर्धारित न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता के प्राप्तांक को 90 प्रतिशत अंक भार दिया गया। मतलब आपने पांचवी में जो पा, नंबर पाया होगा उसका 90 प्रतिशत दिया जाएगा और अनुभव प्राप्त अभ्यर्थी को अधिकतम 10 अंक दिए जाएंगे। मतलब आपके एक्सपीरियंस पे 10 परसेंट मान लें हम, तो न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता के प्राप्तांक एवं अनुभव के लिए निर्धारित अंक को जोड़ करके इसकी मेरिट बनेगी। मतलब ये 90 परसेंट आपका मेरिट उसका पांचवी का और 10 परसेंट आपके अनुभव का, दोनों को मिलाकर के एक मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी। तो ये बहुत महत्वपूर्ण जानकारी थी जो आपके लिए जानना जरूरी था। जिन लोगों का चयन हो जाएगा उनको वेतन किस तरह से मिलेगा ये भी समझ लें। परीक्षा अवधि में क्या क्या व्यवस्था रहेगी। तीन साल की परीक्षा अवधि होगी, प्रोबेशन पीरियड रहेगा। पहले साल वेतनमान का न्यूनतम सत्तर प्रतिशत, दूसरे साल अस्सी प्रतिशत और तीसरे साल नब्बे प्रतिशत दिया जाएगा। तो ये आपको जो सैलरी पे होगी उसके बारे में जानकारी थी। अनुभव के अंक किस तरह से दिए जाएंगे इसका एक स्पष्ट उल्लेख ये करता है कि किसी भी शासकीय, अर्धशासकीय, निगम, मंडल आ, या में संविदा या दैनिक वेतन या की तदर्थ नियुक्ति पर कार्यरत अनुभव का अंक दिया जाएगा। उसी पद का कार्य अनुभव का प्रमाण पत्र होना चाहिए। हर साल के लिए दो अंक दिए जाएंगे और अधिकतम दस अंक दिए जाएंगे। मतलब हर साल पे आपको दो नम, दो नंबर मिल रहे हैं और मैक्सिमम आपको दस नंबर मिल जाएंगे एक्सपीरियंस के। और छः माह की सेवा पे एक अंक दिया जाएगा। पूरा एक साल अगर पूरा हुआ है तो दो अंक, और अगर छः महीने का एक्सपीरियंस है आपके पास तो उसका एक अंक। और नियोक्ता द्वारा जारी अनुभव प्रमाण पत्र ही मान्य होगा। नियुक्ति आदेश की प्रति भी सत्यापन के समय ये आपको प्रस्तुत करनी पड़ेगी। तो ये मोटी मोटी जानकारी मैंने आपको बता दी। आखिर में मैं आपको फिर से एक बार रिमाइंड कर दूं कि परीक्षा की जो तिथि होगी आपकी उन्नीस नौ उन्नीस दिसंबर होगी और समय ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट से दो बजे तक का होगा और आप अपना आवेदन जमा कर सकते हैं पंद्रह नवंबर तक। तो ये जानकारी थी कांकेर ज़िले से, जो कि स्थानीय निवासी हैं वे ही इसके लिए पात्र हैं, तो बाकी दूसरे ज़िले वाले इसमें आवेदन नहीं कर सकेंगे, इस बात का ध्यान रखें। और seedhibharti होनी है परीक्षा के माध्यम से। उम्मीद करता हूं कि ये विज्ञापन आपके लिए फ़ायदेमंद रहा होगा। आपने वीडियो पूरा देखा, इसके लिए धन्यवाद। मिलेंगे नई जानकारी के साथ एक नए वीडियो में, तब तक मुझे इजाज़त दीजिए। नमस्कार, अपना ध्यान रखिए और उनका ध्यान रखिए जो आपका ध्यान रखते हैं। धन्यवाद।